Hello guys, Sui Dhaga sisters में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ एम्ब्रॉयडरी सूट में गला कैसे बनाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक कपड़ा लेना होगा जो कि गले के थोड़ा सा बड़ा होगा। तो इसको हम गले के ऊपर रख देंगे इस तरह से और गले के किनारे किनारे हमें इसकी सिलाई लगानी है। अब सिलाई तो दिखने वाली नहीं है तो हम उसके लिए कपड़े को पलट देंगे, बिल्कुल किनारे ही लगानी है। तो अब हम इसे पलट देंगे इस तरह से और पलटने के बाद इसे हम पहले चौड़ाई नापेंगे। चौड़ाई इसकी कम से कम छः या साढ़े छः होती है, इससे ज़्यादा अगर होगी तो बढ़ जाएगी और गला भागने लगेगा इधर उधर। और इसकी जो लंबाई है वो साढ़े छः तक होती है। तो ये बिल्कुल सही है, इसलिए मैं इसमें बिल्कुल किनारे किनारे सिलाई लगाऊंगी। जहाँ मैं ये आपको निशान बता रही हूँ यहाँ पर सिलाई लगानी है। अगर इससे ज़्यादा होती है तो आपको थोड़ा कपड़ा छोड़कर सिलाई लगानी होती है। तो सिलाई लगा देती हूँ मैं। इसमें मुझे बिल्कुल भी स्पेस नहीं छोड़नी है क्योंकि गले का साइज़ बिल्कुल ठीक है, इसकी लेंथ और वेट दोनों ही ठीक है, तो गला बढ़ने वाला नहीं है। बहुत ऐसा होता है बहुत बार कि जो गला होता है वो काफ़ी चौड़ा दिया होता है तो उसके लिए थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा निकाल दिया जाता है, आधा इंच छोड़ के हमें सिलाई इस तरह से लगानी होती है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई पूरी तरह से लगा दी है। अब हम आधा इंच कपड़ा छोड़कर कट करेंगे, जैसे मैं कट कर रही हूँ इस तरह से। कट करके जो बीच का कपड़ा होगा वो हमारा बेकार कपड़ा है, उसे हम निकाल देंगे और जो ये एक्स्ट्रा बचेगा इसमें हमें कट लगाना है। कट हमें बहुत ही केयरफुली लगाना है। जो हमने सिलाई लगाई है वो बिल्कुल भी सीज़र से कटे ना, वरना फिर जो गला है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए तो थोड़ी-थोड़ी कट लगाएं। कट लगाने से बहुत ही आराम से जो गला होता है वो पलट जाता है, इसलिए तो अब हम इसे सीधा रखेंगे और जो कपड़ा है, कपड़े की जो नोक निकल रही है वो हमें छांट देनी है। सबसे पहले इसे मैं आपको पलट कर दिखाती हूँ। तो इसे मैं पलट दे रही हूँ इस तरह से। बहुत ही अच्छी तरह से आप अपने नेल्स की हेल्प से इसे दबा कर कर सकती हैं। सीधा करने के बाद जब ये पूरी तरह से सीधा हो जाएगा फिर भी ये थोड़ा बहुत वापस से पलटेगा, इसलिए यहाँ पर महीन वाली सिलाई लगाई जाती है। मैं यहाँ पर सिलाई नहीं लगा रही हूँ क्योंकि इसमें एम्ब्रॉयडरी हुई है और उससे सुई जो है वो टूट सकती है, इसलिए मैं सिलाई नहीं लगा रही हूँ। बट जो जिसमें एम्ब्रॉयडरी नहीं हुई होती है, जिसमें हम मशीन चला सकते हैं या थोड़े दूर से हुई होती है, तो वहाँ पर हम सिलाई कर देते हैं। इसका एक्स्ट्रा मैंने छाँट दिया है और इसके बाद बस मुझे इस तरह से मोड़ के, अब मशीन तो चला नहीं पाऊँगी तो मैं इसमें यहाँ पर तुरपाई कर दूँगी। इस तरह से हमें मोड़ देना है और हल्के से तुरपाई कर देना है। तुरपाई करने के बाद जब आप इस पर प्रेस करेंगी तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से बैठ जाएगा और बस बहुत ही इजी तरीका है जो मैंने आपको बताया है। एक बार इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। देखिए पूरी तरह से रेडी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल।